chattisgarh में धर्मांतरण को लेकर सियासी बयानबाजी तेज है। सत्ता दल और विपक्षी पार्टी एक दूसरे पर धर्मांतरण को लेकर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। इस बीच कांग्रेस ने सरकार को चैलेंज करते हुए कहा कि भाजपा श्वेत पत्र जारी कर स्पष्ट करे कि हमारे शासनकाल में कोई चर्च नहीं बना है। इस पर बीजेपी ने पलटवार किया है। बीजेपी प्रवक्ता केदारनाथ गुप्ता ने कहा कि भूपेश शासनकाल में एक आईपीएस ने सुकमा से पत्र जारी कर कहा गया था कि आदिवासियों की संस्कृतियों पर आक्रमण हो रहा है, ईसाई मिशनरियाँ धर्मांतरण करा रही है। क्या ये पत्र उन्होंने नहीं पढ़ा था?
कांग्रेस पार्टी धर्मांतरण के मामले में श्वेत पत्र की बात करती है। क्या जब मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी थे तब सुकमा के आईपीएस अधिकारी एसपी ने पत्र लिखा था कि धर्मांतरण एक चिंता का विषय है और आदिवासी भाइयों को धर्मांतरित किया जा रहा है प्रलोभन देकर और दबाव पूर्वक। क्या वो पत्र इन्हें याद नहीं है? भारतीय जनता पार्टी धर्मांतरण के मामले में सख्त है और निश्चित रूप से आदिवासी भाइयों की संस्कृति, छत्तीसगढ़ की संस्कृति को बचाने के लिए धर्मांतरण को हम सबको मिलकर रोकना होगा। आखिर धर्मांतरण के ही कारण तो भारत देश के दो टुकड़े हुए, पाकिस्तान बना, भारत बना, मैतई और कुकी की लड़ाई, तो ये संवेदनशील मुद्दा है और मैं मानता हूं कि धर्मांतरण में सख्ती से काम करने की आवश्यकता है।